ओम नमः शिवाय। नमस्कार मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि मेष राशि वालों का आने वाला दो दिन यानी कि 2 मार्च एवं 3 मार्च का दिन कैसा बीतेगा। आने वाले दो दिनों में मेष राशि वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले दो दिनों का अनोखा टोटका है, जिस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, यदि आप अपनी जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में अगर आप कोई भी बातें मेरे से पता करना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे कॉल या मैसेज करते हैं तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आने वाले दो दिनों में आपके सेहत के मामलों में आपके समय का साथ आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा। मित्रों, आने वाले दो दिनों में आपका सेहत सामान्य होगा, लेकिन सामान्य होने के बावजूद आपके सेहत के मामलों में कहीं कोई परेशानी नहीं होगा। आने वाले समय में आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ज़्यादा मजबूत होगा, लेकिन यदि आपके धन संपत्ति, आपके आर्थिक जीवन की बात करें तो आने वाले समय में किसी ज़रूरी काम में आपका पैसा बहुत ज़्यादा खर्च होगा। ज़रूरी काम में पैसे खर्च करने के कारण आपको आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ेगा। तो आने वाले समय में अपने व्यर्थ के खर्चों पे, अपने फालतू के खर्चों पे आपको ध्यान देना होगा, क्योंकि आपके आने वाले समय के लिए यह बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी एवं आवश्यक है। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार, आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो आने वाले समय में आपके घर वालों की डिमांड बहुत ज़्यादा होगी।
अपने घर के सभी लोगों की डिमांड को पूरा करने में आप सक्षम नहीं होंगे, जिसके कारण से आने वाले समय में आपके घर वालों के कारण आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो आने वाले समय में इन छोटी-मोटी बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। तो आने वाले समय में अपने प्रेम संबंध के मामलों में कोई भी लापरवाही करने से आपको बचना होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको सफ़ेद गाय को चारा खिलाना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो यही था आपके आने वाले दो दिनों का राशिफल। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें। इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।